आज हम बनाएंगे सुपर टेस्टी लौकी कोफ्ता की सब्जी। एकदम नरम और सॉफ्ट कोफ्ते बनाकर तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, आप सेम स्टेप फॉलो करते हुए ये लौकी कोफ्ता की सब्जी बनाकर देखिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए हमने 500 ग्राम छोटी वाली लौकी ली है, इसे अच्छे से धो लिया है। अब हम दोनों साइड के किनारे कट करके लौकी को छील लेंगे। लौकी को छीलकर तैयार कर लिया है और अब हम इसे कद्दूकस करेंगे। लौकी को हमने कद्दूकस कर लिया है। लौकी में बहुत ज़्यादा पानी होता है तो पहले हम अच्छे से निचोड़कर इसका पानी निकाल लेंगे। ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है, वरना बहुत ज़्यादा बेसन मिलाना पड़ता है, फिर केवल बेसन का टेस्ट आता है जो अच्छा नहीं लगता है। लौकी को हमने अच्छे से निचोड़कर इस तरह से तैयार कर लिया है और इसका जो पानी है इसे हम ग्रेवी में यूज़ करेंगे, तो इसे ढककर साइड में रख दीजिए। अब हम इसमें मसाले मिलाएंगे। मैंने आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला मिलाया है। यहाँ मैंने एक हरी मिर्च और आधा इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके लिया है। वन फोर्थ कप के करीब बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। आधा छोटा चम्मच अजवाइन को हाथों से क्रश करके डालेंगे। आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसकी बाइंडिंग के लिए इसमें बेसन मिलाएंगे। पहले मैं यहाँ तीन बड़े चम्मच बेसन मिला रही हूँ। नाश्ते वाले चम्मच से भर के मैंने तीन चम्मच लिया है। इसे मिक्स करेंगे। अभी मुझे इसमें और बेसन मिलाने की ज़रूरत है तो मैं यहाँ दो से तीन चम्मच बेसन और मिला देती हूँ। फिर से हम बेसन को मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, देखने में आपको ये मिक्सचर गीला लगेगा, लेकिन जब आप हाथों को धोकर फिर मिक्सचर को उठाएंगे तो ये हाथों को नहीं चिपक रहा है। ये बिल्कुल परफेक्ट कोफ्ता बनाने के लिए तैयार है। इधर मैंने तेल को पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था मीडियम फ्लेम पर, और अब एक एक करके सारे कोफ्ते इसमें डाल देंगे। गैस का फ्लेम पूरे टाइम मीडियम रखिएगा। ज़्यादा लो होने पर कोफ्ते तेल पी जाएंगे और तेज़ होने पर ऊपर से पक जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। कोफ्ते को तेल में डालते ही तुरंत झारा मत लगाइएगा। जब हल्का सा झाग कम हो जाएगा तब हम इसे अलट-पलट करना चालू करेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसी तरह हम इन्हें हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, बेसन बहुत ज़्यादा मिलाने से कोफ्ते टेस्टी नहीं बनेंगे और वो हार्ड भी बनेंगे, और इस तरह से कोफ्ते बनाएंगे तो वो बहुत ही टेस्टी और नरम बनेंगे। हमारा एक बैच तैयार है कोफ्तों का, तो हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह हम बाकी के बचे हुए मिश्रण के कोफ्ते बना लेंगे।
हमने सारे कोफ्ते तैयार कर लिए हैं और ये देखिए एकदम नरम बहुत ही बढ़िया कोफ्ते बनकर तैयार हुए हैं। अब हम सब्जी बनाएंगे। इसके लिए एक कढ़ाई में मैंने तीन बड़े चम्मच तेल लिया है। यहाँ हमने तीन टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा और छः से सात काजू लिए हैं, जिन्हें मैंने दस मिनट पहले पानी में भिगा दिया था। काजू डालने से ग्रेवी में बहुत अच्छा टेक्सचर आता है। आप चाहें तो इसमें चार पांच कली लहसुन भी डाल सकते हो। अब हम तेल गरम होने पर इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे। एक तेज पत्ता, दो लौंग, दो इलायची और एक चम्मच जीरा लिया है। इन्हें हम तेल में डाल देंगे। वन फोर्थ चम्मच हींग डाल देंगे। कुछ सेकंड के लिए लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे। अब हमने यहाँ दो प्याज को बारीक काट कर लिया है। यदि आप प्याज नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर दीजिएगा। मीडियम टू हाई फ्लेम पर तीन चार मिनट के लिए हम इन्हें पकाएंगे। प्याज सॉफ्ट हो गए हैं, इनका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। यहाँ हमने आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर लिया है। गैस का फ्लेम लो कर दीजिएगा मसाले डालते टाइम। और अब हम इसमें दो से तीन टेबलस्पून पानी डाल देते हैं और मसालों को हम अच्छे से तेल सेपरेट होने तक पकाएंगे। ये देखिए मसाले बहुत अच्छे से तैयार हो गए हैं। आप कोई भी सब्जी बनाएं, मसालों को पकाना बहुत ज़रूरी है। सारी चीज़ें डालने के बाद भी सब्जियां टेस्टी नहीं बनती है यदि मसाला अच्छे से नहीं पकाया होता है। अब हम इसमें टमाटर वाली प्यूरी डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे ढककर लगभग पाँच छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। हमें इसे पकाते हुए पाँच से छः मिनट हो गया है। तेल ऊपर सतह पर आ गया है, लेकिन हम इसे थोड़ा और पकाएंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम करके मैं इसे कंटिन्यू चलाते हुए पका रही हूँ। ये देखिए हमने इसे पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए और पकाया है। और अब देखिए इसका टेक्सचर ये बिल्कुल परफेक्ट होता है। अब हम इसमें पानी मिलाएंगे। मैंने लौकी में जो पानी निकला था उसे छान लिया था, पहले हम इसे मिला देते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये पानी बहुत ही हेल्दी होता है, इसे हमें बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। और हम इसमें लगभग डेढ़ कप पानी और मिला देते हैं। इसकी जो ग्रेवी है वो थोड़ी पतली रखनी है क्योंकि कोफ्ते पानी एब्जॉर्ब करते हैं तो ग्रेवी थिक हो जाएगी। अब हम इसमें ग्रेवी के हिसाब से आधा छोटा चम्मच नमक मिलाएंगे। एक छोटा चम्मच के करीब मैं यहाँ किचन किंग मसाला ले रही हूँ, आप चाहे तो गरम मसाला ले सकते हो। एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी मिलाएंगे, सबको मिक्स कर देंगे।
और अब हम इसमें एक उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। जब ग्रेवी में उबाल आ जाए तब हम इसमें ये सारे कोफ्ते डाल देंगे। साथ ही मैं यहाँ दो हरी मिर्च भी डाल रही हूँ और इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसे ढककर दो मिनट के लिए पकाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। दो मिनट हो गया है और कोफ्तों ने काफ़ी हद तक ग्रेवी को एब्जॉर्ब कर लिया है। इस वक्त हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। देखने में आपको ये पतली लगेगी, लेकिन ये थोड़ी सी ठंडी होने के बाद ही गाढ़ी होनी चालू हो जाती है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। मैंने गैस का फ्लेम बंद किया हुआ है, इसे ढक देंगे और 15 मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ ये पहले से काफ़ी थिक हो गई है। आप इस सब्जी को रोटी, पराठा, नान, चावल किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। एकदम नरम कोफ्ते बने हैं, बहुत टेस्टी सब्जी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।